नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका News World India में। मैं हूँ आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। कोरोना महामारी के बाद सड़क से लेकर साइबर प्लेटफॉर्म तक ठग लोगों को अपना शिकार बना रहे हैं और लाखों लोग ठगी का शिकार भी बन जाते हैं। ऐसे ही हर रोज नए मामले Cyber Cell में आते हैं। ठग आपको लाखों कमाने का लालच देंगे और आप अगर लालच में आ जाते हैं तो आपकी मेहनत की कमाई आप गंवा बैठेंगे। चलिए आपको बताते हैं कि ठग कैसे लोगों को अपना शिकार बना रहे हैं। आपको मैसेज या मेल के जरिए लालच दिया जाएगा, उसके बाद आपसे कुछ पैसे भी जमा कराए जाएँगे और फिर ठग रफू चक्कर हो जाते हैं। आपको लॉटरी का भी लालच दिया जाएगा, आपसे मीठी मीठी बातें भी की जाएँगी और आप जब तक गलत होने का अंदेशा लगा पाएँगे जब तक आप ठगी का शिकार हो चुके होंगे। ऐसे ही हर दिन ना जाने कितने मामले सामने आते हैं, उसके बाद भी लोग अभी अवेयर नहीं हो रहे हैं, जिसकी वजह से जो Cyber Crime है वो लगातार यहाँ पर बढ़ता जा रहा है। अब आपको बताते हैं कि ठग किस तरीके से आपको अपना शिकार बनाते हैं। ऑनलाइन ट्रांजैक्शन फ्रॉड, ये एक Cyber Crime का एक बेहतरीन एग्जाम्पल है। ये कई तरीके से किया जा रहा है, जिसमें क्रिमिनल्स आपके प्लास्टिक कार्ड की डिटेल्स को कलेक्ट करके आपके बैंक अकाउंट्स को खाली कर देते हैं। स्पैम ईमेल, अनेक प्रकार के ईमेल और लिंक आपको भेजे जाते हैं। अगर आप उस लिंक को क्लिक करते हैं तो आपका सारा डाटा Hacker के पास चला जाता है और आपकी सारी डिटेल लेकर आपके अकाउंट से पैसा गायब कर दिया जाता है। हैकिंग, किसी भी निजी जानकारी को हैक करना, जैसे कि उपयोगकर्ता का नाम या पासवर्ड, फिर उसमें फेरबदल करके आपके सोशल मीडिया अकाउंट से लोगों से पैसे मांगना। फर्जी Bank Call, आपको जाली ईमेल, मैसेज या फोन करके आपके एटीएम नंबर और पिन मांगे जाएँगे और ना देने पर कार्ड ब्लॉक होने की बात कही जाएगी। ऐसी घटना लगातार हो रही है, जिसके बाद बैंक ने साफ कह दिया है कि बैंक की तरफ से किसी भी शख्स को ऐसी कोई कॉल नहीं आएगी। लगातार जो एक क्रिमिनल हैं नए नए हथकंडे अपनाते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर जो Cyber Crime है वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। अलग अलग क्षेत्रों से ये खबरें आती हैं, चाहे दिल्ली की बात करते हैं, एनसीआर की बात करें, मुंबई, महाराष्ट्र की बात करते हैं, अलग अलग क्षेत्रों से खबरें आती हैं जहाँ पर आप कोई भी ऑनलाइन प्रोडक्ट मंगाते हैं तो आपका जितना पेमेंट है उससे ज़्यादा पैसे कट जाते हैं या फिर आपको लालच दिया जाता है और लालच का आप शिकार हो जाते हैं, लाखों रुपए गंवा भी बैठते हैं। और इस पूरे Cyber Crime पर साइबर एक्सपर्ट का क्या कुछ कहना है वो भी आपको सुनवाते हैं।
ये Cyber Crime तो पूरे देश में बढ़ रहा है क्योंकि लॉकडाउन के बाद जिस तरह से लोगों की ऑनलाइन एक्टिविटीज़ बढ़ गई हैं, हर चीज़ के लिए वो इंटरनेट पर डिपेंडेंट हो गए हैं और सिक्योरिटी प्रोविजंस उनको पता नहीं है, उनको नहीं पता कि सोशल मीडिया पर क्या सेटिंग्स की जाएँ ताकि उनका सिक्योरिटी रहे, उनके बारे में लोगों को कम से कम पता पड़े और वो क्रिमिनल्स के हाथों में ना जाए और वो मिसयूज़ ना करें। कोई भी क्राइम, कोई भी क्रिमिनल सबसे पहले आपका सोशल मीडिया देखता है और उसके थ्रू ही आप तक पहुंचकर आपका भरोसा जीत कर आपको लूटने की कोशिश करता है, चाहे वो फाइनेंशियल क्राइम हो, चाहे वो बच्चों से रिलेटेड क्राइम हो, चाहे वो औरतों या वृद्धों से रिलेटेड क्राइम हो, या चाहे वो ऐसे सीरियस क्राइम हो जिसमें बड़े बड़े कॉर्पोरेट फंस जाते हैं, वी I Ps फंस जाते हैं। अंततः उसकी शुरुआत किसी सोशल मीडिया पोस्ट से होती है। तो इसलिए मेरे ख्याल से लोगों को आइडिया नहीं है इन चीज़ों का। सिक्योरिटी प्रोविजंस उनके वाईफाई राउटर्स के भी सेफ नहीं होते हैं, इस कारण से क्राइम बढ़ रहा है। एनसीआर में क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि ये इंडस्ट्रियल एरिया है। यहाँ पर आमतौर पर जो इनकम ग्रुप है वो लोगों की ज़्यादा है, तो मेरे ख्याल से जो क्रिमिनल्स हैं वो यहाँ का, यहाँ के लोगों को ज़्यादा टारगेट करते हैं। उनको पता है कि यहाँ लोगों के अकाउंट में पैसे एवरेज थोड़ा ज़्यादा होंगे, तो एक साथ उनको सात लाख, दस लाख, पंद्रह लाख का घपला करने में आसानी होती है। तो इसलिए वजह से मेरे ख्याल से यहाँ के नंबर्स थोड़े से ज़्यादा हैं, पर आमतौर पर देखा जा रहा है कि रिपोर्ट तो हर जगह से हो रहे हैं, क्राइम हर तरह के लोगों को टारगेट किया जा रहा है।
सर, Cyber Crime से बचने के तरीके क्या क्या हैं?
देखिए, कोई भी क्राइम जैसे कि मैंने आपको बोला है, आपकी कोई कमजोरी का फ़ायदा उठाकर होता है, और चाहे वो सोशल मीडिया के थ्रू हो, चाहे वो आपके बैंक अकाउंट फाइनेंशियल क्राइम्स हो, या आपके डिफेमेशन हो कि आपके ट्विटर अकाउंट किसी ने क्लोन कर लिया, हैक कर लिया, फेसबुक हैक कर लिया। ये शुरुआत कहाँ से होती है? जैसे आपका फेसबुक हैक के कई सारे केसेस आए, आपको एक आईपी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट का नोटिस आएगा, ऐसा लगेगा कि आपको फेसबुक से आया है, ईमेल भी बिल्कुल फेसबुक से लगेगी, पर वो फर्जी ईमेल होगी। आपको डराया जाएगा कि आपने कोई ऐसी पोस्ट डाली थी जिसकी वजह से आपका फेसबुक बंद हो जाएगा, आपका पेज ब्लॉक हो जाएगा। इस लिंक पर क्लिक कीजिए, पासवर्ड बताइए या डिटेल भरिए। आप डिटेल भरते हैं सोच कर कि ये फेसबुक का लिंक है, पर वो फेसबुक का नहीं होता और आपका अकाउंट हैक हो जाता है। और ये किसी के लिए भी हो सकता है, या ट्विटर का आईपी राइट नोटिस आ जाए, या आपको कोई आपके लिंक्डइन का आईपी राइट नोटिस आ जाए, तो हर तरह के अकाउंट, इंस्टाग्राम अकाउंट हैक हो जाते हैं। दूसरा क्या है कि फेसबुक पर नॉर्मली लोग अपनी सेटिंग्स ठीक नहीं रखते। जैसे कि मैं तीन चार सेटिंग बता देता हूँ। सबसे पहले अपनी जो फ्रेंड लिस्ट है वो प्राइवेट रखें, क्योंकि फ्रेंड लिस्ट आपकी सारी दुनिया को दिखाने की ज़रूरत नहीं है कि मेरे ये दोस्त हैं, ये खास दोस्त हैं। इसके लिए आप थोड़ा सा सेटिंग्स करके रखें, क्योंकि जैसे ही आपकी फ्रेंड लिस्ट पब्लिक होती है, क्रिमिनल आपके प्रोफाइल को टारगेट करने लगते हैं। तो सबसे पहले आपका प्रोफाइल क्लोन करेंगे, आपके दोस्त उनको दिख रहे हैं, उनको रिक्वेस्ट भेजना शुरू कर देंगे। आपके दोस्तों को लगता है कि आपका पुराना अकाउंट शायद लॉक हो गया है या आप पासवर्ड भूल गए हो, इसलिए नए अकाउंट से रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर लेते हैं और फिर आपको लुटने की तैयारी शुरू हो जाती है। आपके दोस्तों से पैसा मांगा जाता है या उनको लिंक भेजकर उनके अकाउंट हैक किए जाते हैं, क्योंकि भरोसा आपका नाम बन जाता है। तो अपनी फ्रेंड लिस्ट प्राइवेट रखें, अपनी जो फेशियल रिकग्निशन फीचर है वो डिसेबल करके रखें, अपनी जो पोस्ट है वो सिर्फ अपने दोस्तों को ही दिखाएं, वो पब्लिक मत करें। किसी दुनिया को अपनी पोस्ट दिखाने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो ये तीन चार सेटिंग्स यदि आप कर लेंगे तो मेरे ख्याल से आप काफ़ी सारे क्राइम से बचे रहेंगे।